इस वीडियो में हम आपको डिश चूज़ करने के बारे में बताएंगे कि जब आप डिश चूज़ कर रहे हैं, dish plus L N B F, तो उसमें आपको क्या-क्या सावधानी रखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो आप अगर मान लो कोई थोड़ा सा, क्योंकि डिश जो आप चूज़ करेंगे वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट पैरामीटर चीज़ है जो कि आपकी अच्छी सिग्नल आपको देर तक मिलता रहे उसमें इम्पॉर्टेंट रहती है। थोड़ी हल्की क्वालिटी की डिश ले ली तो वो आपको सिग्नल थोड़े दिनों बाद गड़बड़ हो सकती है या अलाइनमेंट करने में भी दिक्कत आती है। तो इसलिए अगर आपने थोड़ा बेटर क्वालिटी की डिश ली है तो वो आपको लॉन्ग रन में फ़ायदा करेगी। तो उसमें तीन चार चीज़ें थोड़ा ध्यान करने की होती हैं। एक तो जो ये रिफ्लेक्टर, इसको रिफ्लेक्टर बोलते हैं, ये रिफ्लेक्टर की जो क्वालिटी है वो थोड़ी अच्छी हो, मतलब कि थोड़ा मोटा हो, शीट एकदम लचकती हुई ना हो। दूसरी चीज़, ये जो आप देखेंगे इसमें ये L N B F arm है, ये देखिए आपकी ये जो डिश है ये L N B F arm है, ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनी हो क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसकी अलाइनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एकदम अच्छी तरह से फिट होनी चाहिए, नट के साथ टाइट होनी चाहिए। और क्या कहते हैं, क्योंकि इसके अगर ये ज़रा से भी हिल जाती है तो आपकी डिश अनयूजेबल हो जाती है, फिर डिश में आपको ढंग का सिग्नल नहीं मिलेगा। और उसके अलावा जो एक और चीज़ है आपको ध्यान रखने की है वो ये है कि इसकी जो मार्किंग्स हैं, ये एल एन बी एफ है, एल एन बी एफ के ऊपर मार्किंग्स रहती हैं और आपकी जो ये है फीड आर्म के ऊपर जो ब्रैकेट है, ये होल्डर है जो एल एन बी एफ को होल्ड करता है, इसके ऊपर मार्किंग्स रहती हैं। तो उन पे प्रॉपर मार्किंग्स हों क्योंकि वो पोलराइजेशन सेट करने में इस्तेमाल होती हैं। तो ये आपका जो पोलराइजेशन के लिए आपके पास मार्किंग एल एन बी एफ पे और आपके ब्रैकेट पे जो होल्डर है एल एन बी एफ उस पे होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास इसमें एलिवेशन की मार्किंग्स भी होनी चाहिए, एलिवेशन की मार्किंग्स भी हों डिश पे और आपके पास उसमें पॉइंटर भी हो, ताकि आप ढंग से आप इसके यहाँ पीछे देखेंगे तो यहाँ पर एलिवेशन की मार्किंग्स भी हैं और पॉइंटर भी है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये पॉइंटर और एलिवेशन तभी आप सेट कर पाओगे टू बिगिन विथ, because फिर उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ करने का नहीं रहेगा। जब ये सेटिंग्स और ये मार्किंग्स आपके डिश पे होंगी तो आप आराम से डिश को ट्यून कर पाओगे। आपके पास जैसे एजीमुथ के लिए तो कंपास है, उसमें यहाँ पर डिश पे कोई मार्किंग्स नहीं होती, वो अलग से सेट होता है। लेकिन एलिवेशन के लिए यहाँ पर आप सेट कर दोगे जो आपकी जगह के लिए एलिवेशन है, और स्क्यू एंगल या पोलराइजेशन ऑफसेट वो आप एल एन बी एफ और फीड आर्म से सेट कर दोगे। जो डिश अलाइनमेंट में सबसे ज़्यादा ज़रूरी एक चीज़ होती है कि आपका एजीमुथ एंगल आपने सेट करना होता है और एलिवेशन एंगल सेट करना होता है। तो वो दोनों जो मूवमेंट्स हैं डिश में इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। जब आप जो उसके टाइटनिंग नट्स हैं उसको ढीला करते हो तो आप इंडिपेंडेंटली एजीमुथ को सेट कर पाना चाहिए और इंडिपेंडेंटली एलिवेशन को सेट कर पाना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे अब मैं देखिए अगर मान लो मैं इसको एजीमुथ कहते हैं, आपको पता है कि ये जो ऐसे हॉरिजॉन्टली घुमाना है जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाने को एजीमुथ कहते हैं और ऊपर और नीचे करने को एलिवेशन कहते हैं। अब ये ये मूवमेंट हो रही है तो एलिवेशन हो रही है है ना? और अब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा हूँ तो ये एजीमुथ। तो ये दो जो मूवमेंट्स हैं डिश में वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। मैं जनरली जो अच्छी क्वालिटी की डिशेज़ हैं उनमें ये सब में ये होती हैं चीज़ें। तो टिपिकल इंडिकेटिव प्राइसेस हैं डिश की, वो लो क्वालिटी डिशेज़ हैं जो थोड़ी सस्ती हैं वो तीन सौ साढ़े तीन सौ से लेके पाँच सौ रुपये तक आ जाती हैं। थोड़ी जो मीडियम क्वालिटी डिशेज़ हैं वो साढ़े चार सौ से पाँच सौ तक आ जाती हैं। और जो हाई क्वालिटी डिशेज़ हैं जिनका वेट अच्छा है और प्लस उनमें से कुछ बाहर की भी रहती हैं तो वो छः सौ से आठ सौ रुपये की आती हैं। तो कम से कम आप मीडियम क्वालिटी या हाई क्वालिटी डिश के लिए जाइए, क्योंकि ये एक तो बाहर रहनी होती है और मेन सिग्नल इसी के थ्रू पिक होके आपके पास आता है। तो उसके जो मूवमेंट्स हैं, उसके जो नट्स हैं, ताकि वो आराम से ना हिले, हवा बारिश और उसमें ठीक रहे, वो सब चीज़ें ध्यान में रहें। तो जनरली आपको अगर आप थोड़ा सा एक बेटर डिश लेते हैं तो उनमें आपको ये सब चीज़ें ऑटोमेटिकली मिल जाती हैं।